हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 12 दिसंबर। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 12 दिसंबर 2021 के करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे आने वाली वीडियोस का भी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल और डिटेल्स के साथ क्विज मिलेगी आपको हमारे एप्लीकेशन एमजेटी ऐप पर। तो गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, एमजेटी ऐप इंस्टॉल कीजिए और फ्री में पीडीएफ वगैरह डाउनलोड कीजिए। चलिए बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का मेरा पहला क्वेश्चन था आपसे, फोर्ब्स की दुनिया की सबसे शक्तिशाली महिलाओं की लिस्ट में निर्मला सीतारमण किस स्थान पर हैं? तो ये है दोस्तों सैंतीसवें स्थान पर। एशिया पावर इंडेक्स में टॉप पर कौन है? तो वो है अमेरिका। इन दोनों क्वेश्चंस के बारे में बहुत सारे लोगों ने डिटेल्स के साथ आंसर किया है। आप सभी लोग ऐसे ही डिटेल्स के साथ आंसर किया करो। चलिए देखते हैं आज के दिन का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 11 दिसंबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस, इंटरनेशनल माउंटेन डे। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर माउंटेन के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए, माउंटेन को दोस्तों पर्यटन के रूप में बढ़ावा देने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। इस दिवस की घोषणा तो यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली ने 2002 में की थी, पहली बार ये मनाया गया 2003 में। इस बार की थीम रखी गई है सस्टेनेबल माउंटेन टूरिज्म, यानी अस्थायी पर्वत पर्यटन। यहाँ पर दिसंबर महीने के अभी तक के सभी महत्वपूर्ण दिवस आए हुए हैं जो वो लिखे गए हैं, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। वी बॉक्स की भारत कौशल रिपोर्ट 2022 में शीर्ष पर कौन है? तो वी बॉक्स ने दोस्तों अभी हाल ही में भारत कौशल रिपोर्ट जारी की है, इसमें टॉप पर है महाराष्ट्र। टॉप पर महाराष्ट्र एक बार फिर से है इंडिया स्किल रिपोर्ट में, भारत कौशल रिपोर्ट 2022 में। इसमें टॉप थ्री स्टेट की बात करें तो सेकंड पर उत्तर प्रदेश है, थर्ड पर है केरल। महाराष्ट्र एक बार फिर से ये टॉप पर बना हुआ है 66.1 स्कोर के साथ। ये तो राज्यों की बात हुई। अगर शहरों की बात की जाए तो शहरों में दोस्तों पुणे जो है ये टॉप पर है, ठीक है। सबसे अधिक रोजगार योग्य संसाधनों वाला शहर है पुणे, जहां पर 78% जो ऐसे व्यक्ति हैं जो 60% से अधिक मार्क्स के साथ, पॉइंट के साथ, स्कोर के साथ यहाँ पर रोजगार प्राप्त किए हुए हैं। क्लियर है? यहाँ पर इस प्रकार से लिस्ट जारी की गई है कि कौन से राज्य या कौन से शहर कितने ज़्यादा रोजगार देते हैं अपने यहाँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा रोजगार मिलने वाले व्यक्ति यहाँ पर रहते हैं। इस बार इसका संस्करण था नौवां। महाराष्ट्र आया है तो महाराष्ट्र के बारे में देखेंगे हम लोग। भारत के मैप में देखिए यहाँ पर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र अपना बॉर्डर किससे किससे शेयर करता है? गुजरात से, मध्य प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से, तेलंगाना से, कर्नाटका से और गोवा से। गुजरात और महाराष्ट्र दोनों आपस में 1 मई 1960 को अलग हुए थे। कब अलग हुए थे?
एक मई 1960 को। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। मुंबई कैपिटल है दोस्तों समर टाइप की, ठीक है, यानी कि ये ग्रीष्मकालीन राजधानी है। विंटर कैपिटल नागपुर होती है, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। उद्धव ठाकरे शिवसेना पार्टी से यहाँ के करंट टाइम पर चीफ मिनिस्टर हैं। गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी। दीपांकर दत्ता जी बॉम्बे हाई कोर्ट के हैं करंट टाइम पर चीफ जस्टिस। यहाँ पर लोनार झील जो है इसका नाम तो आप याद रखेंगे दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भारत की दोस्तों कृत्रिम झील है, ठीक है, कृत्रिम झील है, प्राकृतिक झील नहीं है। लगभग पचास हजार साल पहले उल्का पिंड गिरने से इस झील का निर्माण हुआ था। तो ऐसे भी क्वेश्चंस बने हैं एग्जाम में कि कौन सी झील है जो उल्का पिंड गिरने के कारण बनी हुई है, तो आप बताएंगे लोनार झील। अभी 2019 में दोस्तों इसका कलर गुलाबी हो गया था, पिंक हो गया था अचानक से, तो ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। गुलाबी कलर की झील हो गई थी, इसके पानी कलर का, पानी का कलर गुलाबी हो गया था। चंदौली नेशनल पार्क, भीमा संकल, शंकर वन्यजीव अभ्यारण्य, तडोपा नेशनल पार्क, ये सभी यहाँ पर नेशनल पार्क हैं। लावड़ी, पोड़ा, को, पोवड़ा और कोली, ये लोक नृत्य हैं प्रमुख यहाँ के। अगला देखते हैं, अमेरिका द्वारा आयोजित किए गए समिट फॉर डेमोक्रेसी में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो इंडिया को रिप्रेजेंट किया है दोस्तों हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। हालांकि वर्चुअली ही ये इसमें शामिल हो पाए। समिट फॉर डेमोक्रेसी में ये अमेरिका के द्वारा आयोजित कराया गया था। इसमें 100 से ज़्यादा देश हिस्सा लिए थे, लेकिन देखिए इसमें चाइना को और रसिया को नहीं शामिल किया गया। कारण क्या है? यहाँ देखिए नाम क्या है इसका, डेमोक्रेसी, लोकतंत्र के लिए शिखर सम्मेलन, समिट फॉर डेमोक्रेसी। और आप देखोगे चाइना में जो है लोकतंत्र का कोई मतलब है नहीं। ऐसे ही रसिया में भी सेम सिचुएशन हो रखी है। रसिया में भी क्या है, व्लादिमीर पुतिन ने अपने आप को 2036 तक के लिए राष्ट्रपति घोषित कर लिया है कि 2036 तक वही प्रेसिडेंट रहेंगे। तो ऐसे में वो भी, उन पर भी आरोप लगा रहता है, अक्सर लगा करता है कि वो डेमोक्रेसी को ख़त्म कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि अपने आप को ही राष्ट्रपति 2036 तक घोषित कर लेना ये भी सही नहीं है। तो इसी वजह से ये दोनों देश इनवाइटेड नहीं थे इसमें, बाकी 100 देश इसमें इनवाइटेड थे। 9 और 10 दिसंबर को आयोजित किया गया। अमेरिका ने लोकतंत्र के लिए शिखर सम्मेलन नाम से या कहें समिट फॉर डेमोक्रेसी नाम से इसकी मेजबानी की थी। ओके, अमेरिका के बारे में बेसिक्स तो आप जानते ही हो। वाशिंगटन डीसी यहाँ की कैपिटल है, डॉलर यहाँ की मुद्रा है, कांग्रेस यहाँ की संसद का नाम है। कांग्रेस देखिए यहाँ संसद तो है, लेकिन इसमें दो हाउस होते हैं, upper house lower house. Upper house का नाम है सीनेट, क्या नाम है? सीनेट। पूछा जाएगा तो आप बता दीजिएगा। लोअर हाउस का नाम है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, क्या? हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव। जैसे इंडिया में है ना संसद, संसद के दो सदन, उच्च सदन और निम्न सदन। कौन कौन से? उच्च सदन क्या है? राज्यसभा है, अपर हाउस राज्यसभा है, लोअर हाउस लोकसभा है, ठीक है। तो ऐसे यहाँ पर भी है upper house lower house. Joe Biden जो है यहाँ के छियालीसवें प्रेसिडेंट हैं और ये किस पार्टी से हैं? ये डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं। अगला, किस राज्य सरकार ने दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना शुरू की? तो अभी हाल ही में उत्तराखंड राज्य सरकार ने दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना शुरू की है। उत्तराखंड के जो सीएम है पुष्कर सिंह धामी जी, इन्होंने इसे शुरू किया है। इसके तहत क्या होगा? इसके तहत दोस्तों 500 से ज़्यादा दूध बिक्री केंद्र खोले जाएंगे उत्तराखंड राज्य में और वहाँ पर चार सौ चौवालीस दशमलव छः दो करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे सरकार के द्वारा। क्यों खर्च किए जाएंगे? जिससे दोस्तों लोग, लोग जो हैं इससे जुड़ सकें, एक प्रकार से उनको रोजगार भी मिल सके, लोग गाय भैंस या ऐसे पशुपालन को बढ़ावा मिल सके लोगों के द्वारा। इसके अलावा तिरपन हजार लोगों को लाभ मिल सके उत्तराखंड के, ठीक है। बेसिकली होगा यही कि दूध की बिक्री को बढ़ावा दिया जाएगा, डायरेक्टली बैंक ट्रांसफर में उनके अकाउंट्स में ट्रांसफर किया जाएगा जो व्यक्ति होंगे, ठीक है, जो इसका लाभ उठाएंगे, लाभार्थी जो होंगे। तो दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने शुरू किया हुआ है। उत्तराखंड आया है, उत्तराखंड के बारे में जानेंगे। उत्तराखंड इंडिया के मैप में आप देखोगे तो यहाँ पर है उत्तराखंड। ये उत्तर प्रदेश से अलग हुआ था। कब अलग हुआ था? 9 नवंबर सन 2000 को। 9 नवंबर सन 2000 को जब ये अलग हुआ था तब उत्तरांचल नाम था। 2007 में इसका नाम बदल करके उत्तराखंड कर दिया गया, ठीक है। ये उत्तर प्रदेश से बॉर्डर शेयर किया करता है, इसके अलावा हिमाचल प्रदेश से बॉर्डर शेयर करता है और हरियाणा से भी थोड़ा सा बॉर्डर ये लगाता हुआ है, ठीक है। देहरादून इसकी विंटर कैपिटल है और समर कैपिटल है गैरसैंण। पुष्कर सिंह धामी बीजेपी पार्टी से यहाँ के सीएम बने हैं और ये तीरथ सिंह रावत की जगह पर आए हुए हैं। तीरथ से पहले त्रिवेंद्र सिंह रावत थे। लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह यहाँ के गवर्नर बने हुए हैं। ये दोनों ही नए पद हैं तो अभी याद रखेंगे आप। राघवेंद्र सिंह चौहान जी यहाँ के चीफ जस्टिस हैं। यहाँ पर झीलों में बात करें दोस्तों तो जितने भी ताल हैं सब यहीं पर हैं, बस आपको तीन ताल हटा देना है, चंद्रताल, सूरजताल और भोजताल। भोजताल मध्य प्रदेश में, चंद्रताल, सूरजताल जो है ये हिमाचल प्रदेश में। बाकी जितने ताल हैं जैसे आ, न, आ, सात ताल, नैनीताल, माता ताल, ठीक है, और जितने भी ताल हैं मतलब सबका, भीम ताल, सबका सब ये उत्तराखंड में ही है, ठीक है। ये ट्रिक से आप याद कर सकते हैं यहाँ की झीलें। नेशनल पार्क में बात करें तो जिम कार्बेट नेशनल पार्क है, इसका नाम अभी हाल ही में बदल करके रामगंगा कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है? रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया गया है। भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है ये, ओके। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान भी यहीं पर है। माना नीति लिपुलेख, ये तीन दर्रे आप याद रखेंगे, माना नीति लिपुलेख, छपेली, छोलिया, हारोल, ये यहाँ के लोक नृत्य हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में कहाँ के हैदरपुर आर्द्र भूमि को रामसर साइट के रूप में मान्यता दी गई?
तो दोस्तों हैदरपुर आर्द्र भूमि जो है इसको रामसर साइट की मान्यता मिली हुई है। ये बिजनौर उत्तर प्रदेश में स्थित है। उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले में स्थित है हैदरपुर वेटलैंड और ये अब रामसर साइट के रूप में जानी जाएगी। उत्तर प्रदेश का ये नौवां रामसर साइट हो चुका है। टोटल भारत में बात किया जाए तो भारत में अब सैंतालीस रामसर साइट हो गए हैं। रामसर साइट क्या होते हैं? एक्चुअली में 1971 में ईरान का एक शहर है रामसर, तो वहाँ पर एक समझौता हुआ था जिसके तहत दुनिया भर में जहाँ जहाँ पर वेटलैंड्स हैं, जो आर्द्र भूमियाँ हैं, उनको चिन्हित किया जाना शुरू कर दिया गया और उनको लिस्टेड किया जाना शुरू कर दिया गया। और फिर जब लिस्टेड कर दिया जाता है, जब इस लिस्ट में शामिल कर दिया जाता है, इस श्रेणी में शामिल कर दिया जाता है, तो उनकी देखरेख एक संस्था द्वारा की जाती है और उसको मतलब संरक्षित किया जाता है एक प्रकार से। जैसे आप देखते हो ना यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट, यूनेस्को उसमें जब यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जब घोषित हो जाता है, शामिल हो जाता है, तो यूनेस्को उसकी देखभाल किया करता है, ठीक है। ऐसे यहाँ पर भी है। अगर बात करें यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट भारत में कितनी है तो आप बताएंगे 40, और रामसर साइट कितनी हो चुकी हैं, सैंतालीस। अगला देखते हैं, एशियन यूथ पैरा गेम्स 2021 में भारत ने कुल कितने मेडल जीते? तो भारत ने कुल 41 मेडल जीते हुए हैं एशियन यूथ पैरा गेम्स 2021 में। अभी हाल ही में एशियाई यूथ पैरा गेम्स हुआ दोस्तों, और इसमें भारत की अगर बात करें तो भारत ने 41 मेडल जीते हैं, जिसमें 12 गोल्ड हैं, 15 सिल्वर हैं और 14 कांस्य पदक हैं। इस बार चौथा संस्करण था, बहरीन के रीफा शहर में आयोजित हुआ, 2 दिसंबर से 6 दिसंबर के बीच आयोजित हुआ था एशियन यूथ पैरा गेम्स। अगला वाला कहाँ पर होगा? अब अगला वाला 4 साल के अंतराल पर यानी 2025 में होगा और पांचवा वो संस्करण होगा और उसकी मेजबानी ताशकंद उज्बेकिस्तान के द्वारा की जाएगी। इंपॉर्टेंट है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। अच्छा, आगामी खेल प्रतियोगिता वाली वीडियो मैंने आपको दी हुई है, उसमें मैंने आपको बताया है कि 2030 लगभग 2032 तक मैंने बताया हुआ है कौन-कौन से खेल कहां-कहां पर आयोजित किए जाएंगे। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको जाइए देखिए, अभी रिसेंटली अपलोड हुई है तो चैनल पर जाकर के देख लीजिए। देखिए आप लोग टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर लो, क्योंकि बहुत सारे लोगों तक नोटिफिकेशन यूट्यूब का पहुंच नहीं पाता है। तो ऐसे में टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन किए रहोगे तो वहाँ पर मैं वीडियो का लिंक भेज दिया करता हूँ, तो आप डायरेक्टली तुरंत वहाँ पर प्राप्त कर सकोगे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। कलिंग साहित्य पुरस्कार 2021 किसे मिला? तो कलिंग साहित्य पुरस्कार 2021 दोस्तों दिव्या दत्ता और श्रीनिवास उद्गाता को मिला हुआ है। उपरोक्त दोनों ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। कलिंग साहित्य पुरस्कार इन दोनों को दिया गया है। यहाँ पर देखिए दिव्या दत्ता जी दिख रही हैं, ये एक्ट्रेस हैं, तो इनको ये अवार्ड दिया गया है। अभी आठवें कलिंग साहित्य महोत्सव का आयोजन किया गया उड़ीसा में, तो वहीं पर इनको सम्मानित किया गया है। क्लियर है। देखिए जो श्रीनिवास उद्गाता जी हैं ये पद्मश्री से सम्मानित हैं। पद्मश्री यानी भारत का चौथा नागरिक सम्मान। तो इनको मेल्स की कैटेगरी में, इनको पुरुष लेखकों की कैटेगरी में दिया गया, और जबकि दिव्या दत्ता जी जो हैं इनको महिला लेखकों की कैटेगरी में दिया गया है।
इसके अलावा एक और पुरस्कार दिया गया है जो इंपॉर्टेंट है, अरुण कमल जी को कलिंग साहित्य अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है। देखिए ये दो कलंग कलिंग साहित्य पुरस्कार पाए हैं, जबकि ये कलिंग साहित्य अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार पाए हैं। तो अरुण कमल जी का भी नाम आप याद रखेंगे। ये तीनों नाम आपको याद रखना है। क्लियर है? अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने उत्तर प्रदेश के बलरामपुर जिले में कौन सी परियोजना का उद्घाटन किया? तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अभी हाल ही में सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना का उद्घाटन किया है उत्तर प्रदेश के बलरामपुर जिले में। ये उत्तर प्रदेश के बलरामपुर जिले में अभी दौरा किए हुए थे, तो वहां पर इन्होंने सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना का उद्घाटन किया, जो कि अट्ठानवे सौ करोड़ रुपए की, 9,800 करोड़ रुपए की लागत से तैयार की गई है। इससे फायदा क्या होगा इस परियोजना से दोस्तों, जो पूर्वी उत्तर प्रदेश का जो भाग है वहां पर सिंचाई संबंधित समस्याएं समाप्त हो सकेंगी। इस परियोजना में पांच नदियों का पानी जोड़ा गया है। कौन कौन सी नदियां हैं? घाघरा, सरयू, राप्ती, बाणगंगा और रोहिणी। आपसे अगर जो लोग यूपी लेवल की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं खासतौर से, उनसे ये पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सी नदी है जिसका पानी सरयू नहर परियोजना के तहत नहीं शामिल किया गया है। इस टाइप से क्वेश्चन बन सकता है, तो आप इसको याद रखेंगे, ठीक है। अगला, स्वदेशी रूप से विकसित पिनाका ईआर का परीक्षण किसने किया? तो पिनाका ईआर का परीक्षण किया है दोस्तों डीआरडीओ ने। पिनाका है क्या? पिनाका दोस्तों एक प्रकार से समझ लीजिए एक रॉकेट सिस्टम है। रॉकेट सिस्टम क्या होता है? रॉकेट सिस्टम जो होता है, रॉकेट लॉन्चर जो होता है, वहां से मिसाइलें लॉन्च की जाती हैं, ठीक है। तो पिनाका भी एक रॉकेट सिस्टम है और इसका एक अपग्रेडेड वर्जन का अभी परीक्षण किया है डीआरडीओ ने, पिनाका ईआर यानी पिनाका एक्सटेंडेड रेंज, ठीक है। तो ये एक स्वदेशी फ्यूज निर्मित एक advance multi barrel rocket system है, यानी इसमें कई बैरल होते हैं, कई मिसाइल एक साथ दाग सकती है, ठीक है। तो इसके दो संस्करणों का भी परीक्षण किया गया है, एक पिनाका एम के फर्स्ट जिसकी मारक क्षमता 40 किलोमीटर है और एक पिनाका सेकंड जिसकी रेंज है 60 किलोमीटर की। क्लियर है? डीआरडीओ से रिलेटेड दोस्तों लगातार क्वेश्चंस आते रहते हैं कि डीआरडीओ ने सुखोई विमान से ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफलतम परीक्षण किया हुआ है, तो वो भी आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन, यूनिसेफ का नया कार्यकारी निदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो यूनिसेफ की नई कार्यकारी निदेशक नियुक्त की गई हैं कैथरीन रसेल। कैथरीन रसेल यहाँ पर आपको इमेज में दिख रही हैं, ये होंगी यूनिसेफ की नई कार्यकारी अध्यक्ष या कार्यकारी निदेशक यूनिसेफ। यूनिसेफ क्या होता है? यूनिसेफ का मतलब होता है United Nations International Child's Emergency Fund, ठीक है। चिल्ड्रंस इमरजेंसी फंड के लिए ये एक संस्था है, यूनाइटेड नेशंस का इमरजेंसी संस्था है। इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में और इसकी नई अध्यक्ष होंगी कैथरीन रसेल।
कैथरीन रसेल यूनिसेफ का नेतृत्व करने वाली आठवीं अमेरिकी हैं। हेनरिटा फोरे जी का ये स्थान लेंगी। क्लियर है? तो यूनिसेफ का मुख्यालय भी आप याद रखेंगे न्यूयॉर्क में है। इसकी स्थापना 1946 में हुई थी। क्लियर? तो बस दोस्तों, ये तो थे हमारे आज के दिन के टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। चलिए बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का पहला क्वेश्चन आपके लिए, बिम्स्टेक देशों के वर्तमान में अध्यक्षता कौन कर रहा है, इसके कितने सदस्य देश हैं और इसकी, इसका जो सचिवालय है वो कहाँ पर स्थित है? इन सब क्वेश्चंस के बारे में आप आंसर कीजिए। बिम्स्टेक के बारे में सब कुछ बताइए। निम्न में से कौन से, निम्न में से कौन भारत के तेईसवें मुख्य चुनाव आयुक्त हैं? दोनों क्वेश्चंस के बारे में आपको जो पता हो डिटेल में जरूर आंसर करना। एमजेटी ऐप से इसकी जाकर के क्विज सॉल्व कर लो, वहीं पर इसकी पीडीएफ मिलेगी, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हो और टेलीग्राम ग्रुप से आप वन लाइनर डाउनलोड कर सकते हो। वन लाइनर से क्या होता है कि एक मिनट में आज दिन भर की ये करंट अफेयर आप क्विकली रिवीजन कर सकते हो। टेलीग्राम पर आपको जाना है, MJT Education लिख करके सर्च करना है और ज्वाइन कर लेना है ग्रुप को। चलिए बस, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो को एंड तक देखने के लिए। मिलते हैं अगले दिन की वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।